हे एवरीवन, मैं हूं प्रति और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल Trance Tarot369 में। सो गाइज, आज एक बार फिर से हम लोग देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि थर्डपार्टी और आपके पर्टनर के बीच में क्या चल रहा है। ओके सो गाइज, एक टाइमलेस और कलेक्टिव रीडिंग होने वाली है। Take it how it resonates. जितने मैसेजेस आपसे मैच होते हैं उतने ही रखने हैं, जो मैसेजेस आपसे मैच नहीं करते हैं वो किसी और के लिए हैं। Okay, alright, so universe, my guide, my god, my angels, please divinely guide करें और बताएं कि मेरे व्यूअर्स के पर्टनर और थर्डपार्टी के बीच में क्या चल रहा है। प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें यूनिवर्स और बताएं मेरे व्यूअर्स के पर्टनर और थर्डपार्टी के बीच में क्या चल रहा है यूनिवर्स। ओके, सो रीडिंग को करते हैं शुरू। Okay, hostility, okay, door to personal healing and happiness, okay, angel of love, indecision, okay, all tied up, okay, alright. So guys, यहाँ पर आज हम कोई भी रिवर्स कार्ड का रीडिंग नहीं करेंगे, इसीलिए मैंने यहाँ पर सारे कार्ड्स अपराइट ही लिए हैं। Okay, alright, and the bottom of the deck we have second chakra, archangel Ariel. So guys, यहाँ पर आपके पर्टनर और थर्डपार्टी के बीच में बहुत कुछ ऐसा चल रहा है जो कि uh, इन दोनों के लिए ठीक नहीं है। ओके, यहाँ पर आपके जो पर्टनर हैं वो अपना स्टैंड लेने के लिए सोच रहे हैं और कई लोगों के बीच में आपके जो पर्टनर हैं अपना स्टैंड यहाँ पर रखते हुए मुझे क्लियरली नज़र आ रहे हैं। यहाँ पर ऐसा लगता है कि ये जो है आप किसी की बात सुनेंगे नहीं, अपना जो स्टैंड है वो रख कर ही रहेंगे और अपने लिए ये यहाँ पर लड़ेंगे। इनको अगर कोई चीज़ नहीं पसंद आ रही है या इनको अगर कंट्रोल में करने की कोशिश की जा रही है तो ये जो है यहाँ पर आप किसी का कंट्रोल बर्दाश्त नहीं करेंगे। ये खुद के लिए यहाँ पर खड़े होने के लिए आप तैयार हैं। खुद को हील कर रहे हैं गाइस, खुद की हैप्पीनेस को खोज रहे हैं। ओके, एंजल ऑफ लव की तरह आपको देखते हैं, आपके लिए आ, सोच रहे हैं, आपके बारे में आ, बहुत कुछ महसूस कर रहे हैं, आपके लिए बहुत ज़्यादा इमोशंस इनके दिल में हैं।
ओके, आपके पास आने के बारे में भी यहाँ पर ये मुझे सोचते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ पर ये भी मुझे पॉसिबिलिटीज़ लगती हैं कि शायद आप दोनों के लिए अब ये स्टैंड लेने के लिए रेडी हो रहे हैं, अपने दिल ही दिल में सोच रहे हैं और अब शायद कई लोगों के पार्टनर यहाँ पर एक्शन भी लेते हुए मुझे दिखाई देते हैं। एक्शन लेने के पूरे मोड में है ये। इनको अपनी पर्सनल हीलिंग और हैप्पीनेस की तरफ जाना है और कई सारे लोगों के केस में आपके जो पार्टनर हैं वो अपनी पर्सनल हीलिंग और हैप्पीनेस की तरफ जा रहे हैं। इस रिलेशन में उनको अगर कुछ नहीं मिल रहा है तो ये देखिए यहाँ पर डोर ओपन हो चुका है। They are ready to fly away. यहाँ पर देखिए, और यहाँ पर एक बर्ड भी है जो ये गेट से बाहर जा रहा है अपनी खुशियों की तरफ, अपनी एंजल ऑफ लव की तरफ। तो यहाँ पर थर्डपार्टी जो है वो मुझे बहुत कुछ ज़्यादा रोल प्ले करते हुए दिखाई नहीं देती है गाइज। ऐसा लगता है कि यहाँ पर जो है थर्डपार्टी और आपके पार्टनर के बीच में बहुत कुछ ज़्यादा सिचुएशन बेहतरीन नहीं है। इन डिसीजन में है यहाँ पर थर्डपार्टी क्या करे क्या ना करे। यहाँ पर आपके पार्टनर भी थोड़ा टाइड अप फील कर रहे हैं, या थर्डपार्टी भी टाइड अप फील कर रही है। यहाँ पर देखिए इनके पास दो ऑप्शंस हैं, इन डिसीजन में है थर्डपार्टी। एट नंबर किसी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है गाइज यहाँ पर, take it how it resonates. बहुत स्टक महसूस करी है थर्डपार्टी, इनको पता है कि इस रिश्ते में इनके लिए यहाँ पर कुछ नहीं रखा हुआ है, फिर भी ये यहाँ पर इस रिश्ते को छोड़ने के लिए रेडी नहीं है। यहाँ पर इनके सेकंड चक्रा में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है जिसके लिए आर्कएंजल एरियल जो है उनकी इनको यहाँ पर हेल्प लेने की ज़रूरत है। और वैसे भी चाहे अनचाहे यहाँ पर जो है एंजल्स जो होते हैं हमेशा आपकी लाइफ में, आपके सराउंडिंग्स में होते हैं ताकि वो आपकी हेल्प कर सकें। आपके पार्टनर के गाइज सेकेंड चक्रा में यहाँ पर थोड़ी प्रॉब्लम होती हुई नज़र आती है। चलिए टैरो से भी कुछ निकाल लेते हैं और देखने की कोशिश करते हैं कि आपके पार्टनर और थर्डपार्टी के बीच में क्या चल रहा है। यूनिवर्स प्लीज़ डिवाइनली गाइड करें और बताएं कि मेरे व्यूअर्स के पार्टनर और थर्डपार्टी के बीच में क्या चल रहा है। ओके सो गाइज यहाँ पर बिल्कुल डिसीजन नहीं ले पा रही हैं थर्डपार्टी और आपके पार्टनर के बीच में एकदम इनडिसीजन की सिचुएशन है। ओके ऑलराइट, अपने आप को पूरा बंधा हुआ सा महसूस कर रहे हैं यहाँ पर आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप में। लेकिन आप में से कई लोगों के पार्टनर यहाँ पर एकदम हॉस्टैलिटी के मोड में आ चुके हैं, एक्शन लेने वाले हैं, या फिर कई लोगों के पार्टनर एक्शन ले भी चुके हैं। सो थर्डपार्टी से यहाँ पर इनका निकलना तो तय है, ऐसा लगता है गाइस इन कार्ड्स को देखकर। चलिए टैरो से कुछ और कार्ड्स निकाल लेते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि थर्डपार्टी और आपके पार्टनर के बीच में क्या चल रहा है और क्या होने की संभावना है। Okay alright, so guys यहाँ पर देखिए indecision and two of wands.
सो, यहाँ पर इनकी ज़िंदगी में दो ऑप्शंस हैं गाइज, ये चाहे आप हैं, आपके पार्टनर हैं, चाहे थर्डपार्टी है। इनकी लाइफ में यहाँ पर गाइज दो ऑप्शंस हैं, जो कि जिनमें से एक ऑप्शन जो है, एक डायरेक्शन जो है इन्होंने शायद चूज़ कर लिया है या फिर ये बहुत जल्दी करने वाले हैं। ओके, सो यहाँ पर हमारे पास पेज ऑफ स्वॉर्ड्स का कार्ड है गाइज। यहाँ पर ऑनलाइन बहुत ज़्यादा स्टॉकिंग की जा रही है एक दूसरे की, बहुत नज़र रखने की कोशिश की जा रही है। यहाँ पर कुछ न्यूज़ है जो इनके लिए डीले हो रही है, कुछ तो ये लोग सोच रहे हैं जो यहाँ पर डीले हो रहा है। कंफ्यूजन में है, टू स्टेट ऑफ माइंड्स में है ये यहाँ पर। Okay, alright. सो गाइज देखिए यहाँ पर हमारे पास सारे कार्ड्स निकल कर आ चुके हैं। ओके, बहुत लॉजिकल होकर ये रिलेशन में एंट्री ली गई थी। इनको लगा था कि इनका जो बॉन्ड है वो बहुत ज़्यादा अच्छा बॉन्ड है, एक दूसरे के साथ में इमोशनल कनेक्ट है, इन्होंने एक दूसरे के साथ में बहुत अच्छे पल भी बिताए हैं। लेकिन अब ये यहाँ पर देखिए गाइज, इन डिसीजन के हमारे पास यहाँ पर एक नहीं तीन तीन कार्ड्स हैं। ये देखिए, indecision, juggling between two and indecision. So यहाँ पर गाइज बहुत ज़्यादा इनडिसीजन के मोड में आ चुकी है थर्डपार्टी। इनको समझ नहीं आ रहा है कि किस डायरेक्शन में जाना चाहिए। हालांकि यहाँ पर मैं क्लियरली देख पा रही हूँ कि थर्डपार्टी के पास भी यहाँ पर एक ऑप्शन और है आपके पार्टनर के अलावा, बट ये यहाँ पर आपके पार्टनर के साथ इतनी जल्दी गिव अप करना नहीं चाहते हैं। इनको लगता है कि इन्होंने इस रिश्ते में इतने एफर्ट्स लगाए हैं तो इनको इस रिश्ते में आम, बिल्कुल आ, आ, सफलता मिलनी चाहिए। ये जो है आपके पार्टनर को एकदम बहुत स्मार्ट, जोवियल, हैंडसम या ब्यूटीफुल या फिर सेल्फ कॉन्फिडेंट, वेल अर्निंग, इस तरह ये आपके पार्टनर को यहाँ पर देखते हैं और आपके पार्टनर को ये बिल्कुल भी छोड़ना नहीं चाहते हैं। इनको लगता है कि कैसे ना कैसे करके तो ये यहाँ पर आपके पार्टनर के साथ में अपनी बात को बना ही लेंगे, क्योंकि इनको लगता है कि यहाँ पर इनकी डिवाइन से बनाई गई जोड़ी है। लेकिन यहाँ पर ऐसा बिल्कुल भी मुझे होता हुआ नज़र नहीं आता है गाइस। जिस चीज़ का थर्डपार्टी यहाँ पर वेट कर रहे हैं वो चीज़ बहुत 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 डिले हो रही है इनकी ज़िंदगी में। एंड अपेरेंटली यहाँ पर देखिए इनकी ज़िंदगी में यहाँ पर ये इनको ओवर बर्डनड लगने लग रहा है ये रिश्ता। यहाँ पर इस रिलेशन में इनको सिर्फ और सिर्फ बर्डन दिखाई दे रहा है, बोझा सा उठा रहे हैं ये। ये आपके पार्टनर की भी एनर्जी हो सकती है गाइज। यहाँ पर देखिए दोनों में कितनी ज़्यादा लड़ाई झगड़े की यहाँ पर फीलिंग है। ये बाहरी इन्फ्लुएंस भी हो सकता है इन लोगों के बीच में, और ये दिल और दिमाग की लड़ाई भी हो सकती है। कई लोगों के इन्वॉल्वमेंट है इन लोगों में, और यहाँ पर जो सिचुएशन है बिल्कुल ठीक नहीं है। आपके पार्टनर और थर्डपार्टी के बीच में यहाँ पर बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट्स की जो स्थितियाँ हैं वो बन रही हैं। एक यहाँ पर देखिए गाइस, karma का साइकिल क्लियर होता हुआ दिखाई दे रहा है, बिल्कुल ये karma का साइकिल कंप्लीट होता हुआ दिखता है गाइज, और ये देखिए यहाँ पर एंड होता हुआ नज़र आता है। सो यहाँ पर थर्डपार्टी जो है बिल्कुल कुछ ना कुछ तो आपके पार्टनर के साथ गलत करने वाली है, जिससे कि आपके पार्टनर जो हैं इस मोड में आ जाएंगे। या तो आपके पार्टनर कुछ गलत करने वाले हैं थर्डपार्टी के साथ, जो थर्डपार्टी अपने आप को ये इनको लगेगा कि इनको किसी ने बैक स्टैबिंग किया है, धोखा दिया है और अपने आप को वो इस कंडीशन में पाएंगे। इनके रिलेशन का ये हाल यहाँ पर होता हुआ मुझे नज़र आता है। ओके सो गाइज, यही थी आपकी छोटी सी प्यारी सी रीडिंग। अगर आपको रीडिंग पसंद आई है तो please do like, subscribe and share. और मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट रीडिंग में। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।